भाई बहुत सारा कमेंट आ चुका है न्यू ओडिया धमाकेदार मूवी रावण की टीज़र की रिव्यू के लिए। एक ब्रदरहुड करके एक भाई हैं जो कि कल से मुझे कमेंट कर रहे थे, कल से मुझे मैसेज कर रहे थे कि भाई रावण के बारे में आप कुछ बोलो, रावण के बारे में एक रिव्यू, एक वीडियो बना के लेकर आओ। उनका नाम क्या था, अर्जुन, अर्जुन था शायद। तो अर्जुन भाई मैं आपको दिल से शुक्रिया करना चाहता हूँ इस कदर प्यार के लिए। आज भी उनका कमेंट आया था, मैं अभी देख रहा था। तो गाइस इस तरह का प्यार आप बनाए रखिए, बहुत अच्छा लगता है। मैं दरअसल कल बहुत ये था यार, बहुत टायर हो गया था एक्चुअली। देखो पठान मूवी को देखने के लिए हमारे गांव से ना साठ सत्तर किलोमीटर की दूरी पे ही थिएटर है, तो इतनी देर सफ़र करके फिल्म देखना फिर रिव्यू करना, इसमें थोड़ा बहुत ये हो जाता है। तो फिर भी काम तो कर रहे हैं तो करेंगे ना। Sorry for that my problem, मैं आप लोगों को क्यों <laughs> शेयर कर रहा हूँ, I am sorry for that. तो चलिए हम रावण के बारे में बात करेंगे। यार रावण ट्रेजर इतना ज़बरदस्त लग रहा है, मैं क्या आपको बताऊँ। वहाँ पे Anubhav Mohanty जो हैं, हाँ इसको लेकर के एक कमेंट आया है अभी अभी, इसके बारे में मैं खुलासा कर ही लेता हूँ कि इसकी जो हिंदी डफ है ना, इसके बारे में जब मैं लव इन लंदन के बारे में छानबीन कर रहा था थोड़ा उसका ये रिव्यू करने के लिए, तो उस वक्त मुझे पता चला था कि लव इन लंदन और ये जो रावण मूवी है ये पैन इंडिया लेवल पे रिलीज होने वाली है, हिंदी में भी आएगी गाइस। तो शायद टीजर आज आ, आज या कल या आसपास हमें हिंदी में देखने को मिल जाएगा जैसा लग रहा है। वो प्रीवियस अनुभव जी ही बोल रहे थे तो मैं वो वाला देखा था। तो हिंदी में आ जाएगा यार, आ जाएगा। और नहीं आएगा तो भी हम अपील करते हैं कि ये हिंदी में आए, क्योंकि बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। लुक तो एक, एकदम कड़क लग रहा है यार, बहुत ज़बरदस्त। इतना मतलब लव इन लंदन में उनको देखा था मैं, कितना मतलब एक रोमांटिक हीरो, कितना साफ़ सुथरा फेस, और लेकिन इसमें बाप रे क्या ज़बरदस्त है। सबसे ज़्यादा ख़तरनाक लग गले का जो टैटू है ना भगवान शिव का, वो बहुत ज़बरदस्त लग रहा है। रावण भी भगवान शिव का भक्त था और यहाँ पे रावण का कैरेक्टर को वो प्ले कर रहे हैं, तो भगवान शिव का टैटू एकदम जम जम कर पर जमता है वहाँ पे, ठीक है ना, झकास लग रहा है, बहुत खतरनाक लग रहा है। और उनके जो डायलॉग होता है वो डायलॉग से पता चल रहा है कि ये एक्चुअल में एक इनोसेंट पर्सन होते हैं, एक, एक आम इंसान होते हैं, लेकिन उनके साथ जो अत्याचार होता है वो अत्याचार में एक्चुअली इस कदर होता है कि वो ये रावण वाले कैरेक्टर उनके अंदर से बाहर निकलता है और ये रिवेंज विवेंज करने वाले हैं। लेकिन मैं प्रीवियस इंटरव्यू में मुझे पता चला था कि रावण मूवी जो है एक लव एक्शन मूवी होने वाली है, तो इसकी जो स्टोरी होगा, मैन बेस होगा, वो लव होगा, लव एक्शन होने वाला है। लव में मारा एक इंसान रावण की कैरेक्टर को प्ले करेगा, बिल्कुल वैसा ही, और बहुत वायलेंट हो चुका है अभी, इस तरह का कैरेक्टर होगा। लेकिन यहाँ पे एक मेन चीज़ ये है गाइस, जो कि मैंने ये टीजर पे फील किया, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा। देखो अभी क्या ट्रेंडिंग चल रहा है भाई, अभी का ट्रेंड क्या है कि विलन वाला हीरो होना चाहिए। हीरो होगा लेकिन उसका जो अदा होगा, उसका जो मतलब लुक होगा, उसका जो कैरेक्टर होगा, वो एक्चुअली विलन वाला होना चाहिए। के जी एफ ले लो, फिर अभी पुष्पा ले लो, ये सारे फिल्म में ना एक विलन वाला हीरो होता है। और अभी हॉलीवुड इंडस्ट्री में भी एक विलन वाला हीरो आ चुका है, रावण।
जी हाँ गाइस, ये एक बहुत बड़ी बात है जो कि ट्रेंडिंग पे है, वही ट्रेंडिंग वाली चीज़ को लेकर के उसको सेंटराइज कर करके ये फिल्म को बनाया जा रहा है। मतलब ये फिल्म बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। देखते हैं इसकी जब ट्रेलर आएगा, मूवी आएगा, मूवी तो बहुत कमाल का होगा। जब ट्रेलर आएगा तो स्टोरी के बारे में और, और कुछ हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं और उसके बारे में भी हम बात करेंगे। Have a nice day guys, take care.